नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यहाँ लाइव गुरु में, जहाँ पे हम लोग मिलकर तैयारी कर रहे हैं आईबीपीएस आरआरबी क्लर्क। अरे आज तो सर बदल गए। ए, अरे तो ऐसा है बच्चों की, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सर का आपके जो है मैथ्स मेंटोर वो आपकी क्लास ले रहे थे और वही लेंगे। आज किसी कारणवश वो हमारे साथ नहीं है, यहाँ पे आज ऑफिस नहीं है और आपकी क्लास नहीं ले पाएंगे, तो हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना आज ऐसा किया जाए कि आपकी क्लास मिस ना हो, है ना। प्रयास क्या रहना चाहिए कि आपकी क्लास मिस ना हो। अगर सर अवेलेबल नहीं थे तो हम आ गए आपके साथ आज का सेशन लेने, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आज का सेशन आप लोग भी इंजॉय करें मेरे साथ और मैं भी आप लोगों के साथ उतना ही इंजॉय करूं। तो सिंप्लीफिकेशन की बात करते हैं, ठीक है। मन में कोई डाउट्स या क्वेरीज मत रखिएगा, आपका जो बैच है वो सर ही लेंगे। मैं आपके साथ सिर्फ आज के लिए जुड़ा हूं क्योंकि आज सर अवेल, अवेलेबल नहीं थे, इस वजह से तो परेशान होने की बात नहीं है। आज के सेशन को हम लोग एंजॉय करके पढ़ेंगे एक स्पेशल क्लास की तरह, जहां पे आपका सिंप्लीफिकेशन हम लोग कवर करेंगे। अब आपने कहा ठीक है सर चलो सिंप्लीफिकेशन कवर तो करेंगे, पर सर सिंप्लीफिकेशन होता क्या, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे पहले सिंप्लीफिकेशन होता क्या है या ये सरलीकरण है क्या। नाम बताता है, नाम से आप समझिए। अगर मैं आपसे कहता हूं सिंपली यानी साधा, सीधा साधा, तो आपको क्या करना है, यहां से समझ में आ रहा है, चीजों को सिंपल रखना है। चीजों को क्या करना है बच्चों, सिंपल रखना है। अब सिंपल किन को रखना है, मैथ्स में है तो मैथ्स की चीजों को सिंपल रखना है। अब मैथ्स की चीजों को सिंपल रखने का मतलब क्या है, अब मान लीजिए आपके सामने कई नंबर्स लिखे हुए हैं और उनको मैथमेटिकल ऑपरेशंस जोड़ देते हैं। मैथमेटिकल ऑपरेशन यूजुअली जो हम लोग एक्सप्रेशन में यूज करते हैं आपके कैलकुलेशन के लिए, वो होते हैं प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड। ऐसे तो बहुत सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं, पर यूजुअली जो हम लोग यूज करेंगे वो प्लस, माइनस, इंटू, डिवाइड का इस्तेमाल करेंगे। और भी है, पर अभी हमारा फोकस सिर्फ इन चार पे रहेगा। अच्छा, तो इन चार की मदद से जो आपके ऑपरेशंस बन रहे हैं, ऑपरेशन मतलब वो वाला नहीं, डॉक्टर वाला नहीं, इनसे आप कहोगे सर ये कैची चाकू है क्या जिससे ऑपरेशन होगा, ना ना ना, ये क्या है, आपके दो नंबर्स को जोड़ने वाले कनेक्टर का काम करते हैं। अगर मैं यहां पे लिख रहा हूं 24 प्लस 36, तो आपको क्या पता चला, ये दो नंबर्स जो हैं आपके 24 और 36, इनके बीच का जो कनेक्टर है, इनके बीच का जो कनेक्टर है, ये जो प्लस वाला साइन, ये आपका क्या बता रहा है, मैथमेटिकल ऑपरेशन बता रहा है। और इसका मतलब हुआ कि इन दोनों न्यूमेरिकल वैल्यूज को हमें ऐड कर देना है।
इन दोनों न्यूमेरिकल वैल्यूज को हमें क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो इसी प्रकार से बहुत सारे जब हमारे पास मैथमेटिकल ऑपरेशन एक ही एक्सप्रेशन में आ जाते हैं, यानी एक ही समीकरण में बहुत सारे आपके मैथमेटिकल ऑपरेशन लग जाते हैं, तो वहां पे उन्हें कैसे सॉल्व करें इसके बारे में सिंप्लीफिकेशन में आता है। ठीक है, चीजों को सिंप्लीफाई करके आसानी से हम आंसर। अच्छा, ये मैथमेटिकल ऑपरेशंस को जब हम सॉल्व करेंगे तो आपका कोई प्रोसीजर होना चाहिए। उस प्रोसीजर को हम लोग कहते हैं बच्चों बोर्ड मास। उस प्रोसीजर को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, बोर्ड मास, है ना। तो अब भैया बोर्ड मास क्या होता है यह भी आपको समझ में आ गया। अब बोर्ड मास में आता क्या है वो हम बात करेंगे। बोर्ड मास होता क्या है, आपके सिंप्लीफिकेशन के जो सवाल हैं उनमें मैथमेटिकल ऑपरेशन किस अनुसार यूज करने हैं उसका आपको एक आ, क्या कहते हैं ऑर्डर डिसाइड करने में मदद करता है। ठीक है, कैसे करता है उसकी बात करते हैं। पहले आप समझ लीजिए सिंप्लीफिकेशन में सवाल किस किस तरीके के आते हैं। सिंप्लीफिकेशन में बच्चों आपके सवाल जिस तरीके के आते हैं उनकी बात कर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले जैसा मैंने आपसे कहा बोर्ड मास पर बेस्ड सवाल आ जाते हैं आपके। कई लोग इसे we board मास भी कहते हैं, हम बताएंगे अभी आपको we board मास और बोर्ड मास का अंतर क्या है या दोनों सिमिलर क्यों है। ठीक है, अच्छा, इसके बाद आपकी पावर यानी इंडाइसिस पर बेस्ड सवाल आ जाते हैं। इंडाइसिस पर बेस्ड सवाल आ जाते हैं, इंडाइसिस पर बेस्ड सवाल आ जाते हैं यानी पावर वाले सवाल आ जाते हैं, कंपैरिजन वाले, या फिर आपके परसेंट और फ्रैक्शन वैल्यू का इस्तेमाल करके परसेंट और फ्रैक्शन वैल्यू को सॉल्व करके सवाल आ जाते हैं, या फिर आपके स्क्वायर रूट और square, square root, cube, cube root इस पर आ जाते हैं, या इन सब की मिलीजुली सरकार आ जाती है मिसलेनियस। जब कुछ नहीं आता, किसी कैटेगरी में कोई चीज लाई नहीं करता, हम उसे क्या बोल देते हैं, मिसलेनियस, यानी मिलीजुली सरकार। क्या हो जाता है, मिलीजुली सरकार हो जाता है बच्चों। तो ये इतने तरीके के सिंप्लीफिकेशन में सवाल बनते हैं, हम लोग एक एक करके सबको धीरे धीरे समझेंगे। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। बेटा आज वो आए नहीं है अर्पित जी, आपके सर, आज उनकी थोड़ा सा कुछ इश्यू है जिसकी वजह से वो आज अवेलेबल नहीं है आपकी क्लास लेने के लिए। पर हम लोगों की ये प्रयास है कि आपकी डेली एक घंटे की क्लास हो, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट है हम लोग के नज़रिए में। ठीक है, अच्छा बफरिंग हो रही है, परेशान मत हो बेटा, क्लियर हो जाएगा। ऐसा कोई ज़्यादा आज इशू है नहीं, क्योंकि सुबह भी हम लोगों ने पढ़ा था तो बफरिंग हो नहीं रहा था। एक बार इसको अभी हम अपनी टेक्निकल टीम से चाहेंगे वो बफरिंग को देख ले, ऐसे होगी नहीं। ठीक है, हम लोग की तरफ से अभी तो नहीं हो रही है। चलो अब इस सेशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इस सेशन में किस तरीके के सवालों की हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले बच्चों बात करते हैं addition and subtraction. A S BODMAS में जो आपका एंड के दो टर्म है ए एस, ये होते हैं एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। तो प्रोसीजर क्या है, पहले आप एडिशन करेंगे फिर सब्ट्रैक्शन करेंगे। अब आपके हिसाब से यहां पे क्या होना चाहिए कि पहले इन दोनों को ऐड करो, फिर उसमें से ये माइनस करो, फिर उसमें से ये माइनस करो। स्कूल लेवल पर यह सही था, ठीक है, स्कूल लेवल पे ये सही था, पर अभी हम लोग ऐसे नहीं करेंगे। हमें पता है अगर माइनस ए माइनस बी है, यानी दो नेगेटिव के टर्म आपको दिए गए हैं, तो आप उससे लिख सकते हैं माइनस का ए प्लस बी, यानी उन दोनों को ऐड करके नेगेटिव का साइन लगा सकते हैं। ठीक है, तो अब आप कहोगे इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड कर दो, डिफरेंस माइनस कर दो। ये भी एक प्रोसीजर सही है, इससे भी आंसर आता है। पर अब हम लोग क्या करते हैं, जब इस तरीके के बड़े एडिशन और सब्ट्रैक्शन के सवाल होते हैं, हम लोग एक ही लाइन में उन्हें सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। अब एक ही लाइन में सॉल्व करने का प्रयास कैसे करेंगे, जैसे यहां आप देखिए ये सेवन है, मुझे दिखा नेगेटिव वाले दोनों टर्म ऐड होंगे, यानी तीन और चार, ये सेवन हो जाएगा। तो फोर और थ्री सेवन, नेगेटिव का पॉजिटिव सेवन कैंसिल, क्या बचा दो, दो लिख लिया। आगे बढ़ते हैं, यहां पे सब खत्म हो गया, दो आ गया। आगे वाला टर्म की बात करें तो यहां पे देखिए क्या है, आठ और आठ सोलह, सोलह में से कितना चला गया, तीन और तीन छह, दस बचा, वो भी नेगेटिव का। कितना बचा, दस बचा, वो भी नेगेटिव का, तो जीरो लिखा और दस आगे ले गए नेगेटिव। ठीक है, यानी ये वाला टर्म भी खत्म, ये वाला भी खत्म। अब देखो यहां पे ये और ये भी खत्म। अब आपके पास क्या बचा, पांच और पंद्रह, पांच और पंद्रह, बीस, और एक कैरी आ गया था नेगेटिव वाला, एक माइनस वन कैरी होके आ गया था, यानी सोलह, इक्कीस हो गया। कितना हो गया, इक्कीस हो गया। ट्वेंटी फोर में से ट्वेंटी वन माइनस कर दिया, तीन, ट्वेंटी फोर में से ट्वेंटी वन जो बना था, पांच पंद्रह और माइनस का दस आ रहा था, यानी माइनस वन कैरी आ जाएगा, तो इक्कीस हो गया। इक्कीस चौबीस में से माइनस किया तीन, फोर्टीन और थ्री सेवनटीन, तो आपकी वैल्यू आ गई सत्रह जीरो दो। आपकी वैल्यू कितनी आ गई, सत्रह जीरो दो। ठीक है, अब जिनका आंसर सत्ताईस आ रहा है, जिन जिनका आंसर सत्ताईस आ रहा है, दो तीन लोग हैं यहाँ पे हम देख रहे हैं। बेटा एक चीज सोचो, कुछ मत सोचो, चौदह और चौबीस, चौदह और चौबीस, ये कितना हो गया, मैं पीछे वाली वैल्यू की बात ही नहीं कर रहा, चौदह और चौबीस ऐड करूंगा तो मेरे पास हो जाएगा थर्टी एट।
थर्टी एट, पाँच और पंद्रह, बीस। थर्टी एट में से बीस तो यही हट रहा है, थर्टी एट में से बीस हट गया, बचा अट्ठारह, तो वैल्यू सत्ताईस के आसपास तो पहुंचेगी नहीं, सत्रह जीरो दो होगा। ठीक है, एक बार कैलकुलेशन को चेक करें। तो एडिशन सब्ट्रैक्शन इस तरीके से चलता है, इस पे हम लोग ज्यादा बात नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं आगे बात करते हैं, क्योंकि एडिशन सब्ट्रैक्शन के ऐसे सवालों पे हम लोग इन्वेस्ट नहीं करेंगे टाइम, क्योंकि वो आप लोग इजीली सॉल्व कर लोगे, हमें पूरा भरोसा है। आगे बात करते हैं, जब आपका मल्टीप्लिकेशन और ऐड हो जाता है तब हम इसे कहते हैं mass. Multiplication and addition and subtraction, यानी हमने क्या किया, पहले मल्टीप्लिकेशन करेंगे, फिर एडिशन करेंगे, फिर सब्ट्रैक्शन करेंगे। क्या करेंगे, पहले मल्टीप्लिकेशन करेंगे, फिर एडिशन करेंगे, फिर सब्ट्रैक्शन करेंगे, तो मास हो जाएगा। अब ये मास जो बना, इसका प्रोसीजर क्या बता रहा है, पहले मल्टीप्लाई करो, तो पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको पहले सॉल्व करेंगे, तो सत्रह इंटू सोलह। अब सत्रह इंटू सोलह क्या है, दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर हैं, दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर है, यानी दो ऐसे नंबर जो लगातार आ रहे हैं। तो इनका स्क्वायर करने का तरीका क्या है, छोटे वाले नंबर का स्क्वायर प्लस वही नंबर, यानी 16 का स्क्वायर प्लस 16, तो ये हो गया 256 प्लस 16, ये कितना हो गया बच्चों, 256 प्लस 16 हो गया। 256 प्लस 16 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा 272, ये कितना हो जाएगा दो सौ बहत्तर, सात सौ पचपन आंसर आना शुरू हो गया। बहुत बढ़िया, वेल डन अनिरुद्ध जी, योगेश जी, है ना, अभिनव जी, अर्पित जी, बहुत बढ़िया, दिव्या, पल्लवी, बहुत अच्छे, जीएम बहुत बढ़िया। चलो तो ये 272 हो गया। यानी अगर आपको टेबल याद नहीं है तो आप कैसे करते हैं इसको सॉल्व, 16 का स्क्वायर, 16 का स्क्वायर 256 प्लस 16, 16 स्क्वायर 256 प्लस 16 आपका आ जाता है 272 बच्चों। प्लस अब दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं, दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इनके बीच वाले नंबर का स्क्वायर माइनस वन, यानी 22 का स्क्वायर कितना हो जाता है 484 माइनस वन फोर एट्टी थ्री, ये कितना आ गया 483। आपने ऐड किया तो तीन दो पांच, सात और आठ पंद्रह, एक कैरी दो एक तीन चार सात, सात सौ पचपन आपका आंसर आ गया। आप सभी का आंसर 755 आ रहा था। अब देखो बच्चों, हमने यहाँ पे लॉजिक क्या लगाया, आईबीपीएस आरआरबी के फॉर्म आ गए क्या? नहीं बच्चों, देखो आईबीपीएस आरआरबी ने कल नोटिफिकेशन जारी किया, ठीक है, कल नोटिफिकेशन आया करीबन छह बजे के आसपास, देन आठ बजे के आसपास वो हट गया, सिर्फ दो ढाई घंटे के लिए नोटिफिकेशन रहा। अब इस दो ढाई घंटे में दो चीजें हो सकती हैं। कई बार क्या होता है, आपकी वेबसाइट में बैकएंड पे चीजें काम कर रहे होते हैं। अब जब बैकएंड पे काम कर रहे होते हैं, हो सकता है उनसे गलती से वो लाइव हो गया हो, अभी लाइव नहीं होना हो, कल या परसों में लाइव होता। सर मेरा नाम अनुरुधा यादव है, अच्छा अनुराधा यादव, ठीक है, अनुराधा यादव जी बिल्कुल आप गलत नहीं लेंगे, ठीक है। फॉर्म कब से फिल होंगे अभी आप कह नहीं सकते, क्योंकि वो नोटिफिकेशन हो सकता है गलत भी हो, क्योंकि वो लाइव हुआ था पर हट गया, तो कुछ दिन का वेट कर लीजिए, थोड़े दिन में हो सकता है वो आ जाए। अब देखो यहां पे लॉजिक क्या लगाया था, इसको मैंने लिखा 17 को 16 प्लस वन और इसमें 16 का मल्टीप्लाई, तो ये 16 का स्क्वायर प्लस 16 हो गया। और यहां पे क्या किया, यहां पे इनके बीच वाला नंबर लिया माइनस वन प्लस वन, तो ये क्या हो गया ए माइनस बी, ये हो गया ए प्लस बी, यानी कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। इस तरीके से हमने करेंगे। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ अभी दोबारा आएगा नोटिफिकेशन, ठीक है। हाँ हाँ बेटा ऐसा ही हुआ है, हम लोग फॉलो करते हैं भैया, हम लोग को अगर पेपर भी नहीं देना है तब भी आप लोग के लिए तो करना ही है ना। आपके लिए देखो हम लोग पेपर भी देने जाते हैं, आप ही लोगों के लिए हम लोग नोटिफिकेशंस के, मतलब तुम लोगों से ज़्यादा हम लोग की आंखें उस पर लगी होती हैं कि कैसे नोटिफिकेशन आएगा, हम बच्चों के लिए कैसे प्लानिंग करेंगे। आप ही लोग तो हम लोग का जीवन है, तो आप लोग को ही नज़र में रखते हुए हम लोग चीज़ें करते हैं। चलो अब इस सवाल की बात करें, जल्दी से इस सवाल की बात करो। यहाँ पे क्या लिखा है, एक सौ आठ into ninety six, one zero eight into ninety six, minus seventy five into eighty five. अब इसकी अप्रोच क्या बनती है बच्चों, इसकी अप्रोच ये बनती है कि जब यहाँ पे कोई वैल्यू 100 से ज्यादा है, ये 100 से कितनी ज्यादा है, ये वैल्यू 8 ज्यादा है और ये वैल्यू 4 कम है, तो सबसे पहले तो आप क्या करोगे, जितना है ये वैल्यू उन्हें मल्टीप्लाई कर लोगे, मतलब आठ इंटू चार कर दोगे। कितना करोगे, आठ इंटू चार करोगे, एट फोर ज़ा थर्टी टू होता है तो थर्टी टू आ गया। लेकिन ये वैल्यू किस में आई है बच्चों, नेगेटिव आई है। ये वैल्यू किस में आई है, नेगेटिव आई है, तो आपके दिमाग में क्या आएगा, इसे पॉजिटिव रखने के लिए 100 से माइनस कर दो। अब देखो यहां पे आपका माइनस बत्तीस आ रहा है, यहां पे आपका कितना आ रहा है, माइनस का बत्तीस आ रहा है। अब बत्तीस आ रहा है, नेगेटिव वैल्यू तो हो नहीं सकती, तो हम इसे 100 में से माइनस कर देंगे। 100 में से इसे माइनस किया, हमारे पास कितना आ गया, 68। हमारे पास कितना आ गया, 68 आ गया। अब क्या करना है, 8 में से 4 हटा दो, 8 में से 4 चला गया, कितना बचा, 4। एक कैरी लिया था इस 100 को लाने के लिए, एक कैरी लिया था इस 100 को लाने के लिए, तो यानी यहां पे आपका कितना बचा, 8 में से 4 चला गया और एक बफरिंग, एक कैरी फॉरवर्ड वाला चला गया, तो आपके पास कितना बचा, 8 4, ठीक है, 8 में से 4 गया 3, 3, 4, 8 में से 4 गया 4, 4 में से 1 गया 3, ये 3 आ गया तो 103। कितना रख दिया, 103, 3 बचा ना, 100 में ऐड करके रख दिया, 103 आ गया आपका। तो अगर आपको ये वैल्यू सॉल्व करनी है, अभी तो मैंने एक एक स्टेप किया, तो आपने कहा eight into six, eight into four, सौ कम है ना, आठ इंटू चार बत्तीस होता है, माइनस का आएगा, 100 में से माइनस कर दिया 68, चार आठ में से माइनस किया, चार आठ में से माइनस किया, आपके माइनस वन और आ गया क्योंकि वो कैरी फॉरवर्ड लिया था, तो आपके पास बचा तीन, एक सौ तीन आपने रख दिया माइनस। अब इसकी बात करते हैं पिचहत्तर पिचासी, पिचहत्तर पिचासी को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे? पिचहत्तर पिचासी को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे? Seventy five into eighty five. जब भी आपके पास एक ऐसा नंबर आए, मान लीजिए ए फाइव और इसका अगला नंबर जो मल्टीप्लाई हो रहा हो वो ए प्लस वन फाइव से हो रहा हो, मतलब ऐसे लिख लो वन जीरो थ्री सिक्स एट आ रहा था। अगर मैं आपसे कहता हूं कोई नंबर ऐसे दिया गया है टेन एक्स प्लस फाइव और दूसरा नंबर जिससे ये मल्टीप्लाई हो रहा है वो आपको दिया गया है ten x plus one into five, sorry plus five. तो जब आप इस कंडीशन को सॉल्व करोगे आपकी आखिरी दो डिजिट बेटा पिचहत्तर आएगी। इसकी आखिरी दो डिजिट कितनी आएगी? पिचहत्तर प्लस वन फाइव से हो रहा हो, मतलब ऐसे लिख लो वन जीरो थ्री सिक्स एट आ रहा था। अगर मैं आपसे कहता हूं कोई नंबर ऐसे दिया गया है टेन एक्स प्लस फाइव और दूसरा नंबर जिससे ये मल्टीप्लाई हो रहा है वो आपको दिया गया है ten x plus one into five, sorry plus five. तो जब आप इस कंडीशन को सॉल्व करोगे आपकी आखिरी दो डिजिट बेटा पिचहत्तर आएगी। इसकी आखिरी दो डिजिट कितनी आएगी? पिचहत्तर। तो आपने 75 रख दिया। ऐसे केस में हमेशा लास्ट टू डिजिट क्या हो जाती है? पिचहत्तर हो जाती है। अब बात किसकी करते हैं कि आगे वाली डिजिट कैसे बनेगी, तो सात आठ और उसका अगला नंबर नौ। तो आप क्या करो, छोटे वाले नंबर का अगले नंबर से यानी नाइन से मल्टीप्लाई कर दो। Seven into nine sixty three हो गया, तो ये आपका आ गया सिक्स थ्री सेवन फाइव। अब हमें क्या चाहिए? हमें इन दोनों का डिफरेंस चाहिए। अब हमें क्या चाहिए? इन दोनों का डिफरेंस चाहिए। अब हमने डिफरेंस लिया तो आठ में से पांच गया तीन, छह में से सात गया तो छह में से सात नहीं जा सकता, सोलह में से सात गया तो बचा नौ। अब ये हो गया आपके पास एक सौ दो। एक सौ दो में से सीधे सीधे मैं क्या करूं, सिक्सटी थ्री माइनस कर दूं, एक सौ दो बचा ना, एक तो मैंने कैरी ले लिया था आगे के लिए, तो एक सौ दो में से अगर मैं तिरसठ माइनस करूं तो कैसे कर सकता हूं? देखो एक सौ दो में से तिरसठ, मैंने कहा अगर उसमें मैं चालीस ऐड कर दूं, इसमें मैं अगर चालीस ऐड कर दूं तो एक सौ तीन हो जाएगा, यानी चालीस से एक कम ऐड करना है तो thirty nine, three nine nine three, three nine nine three answer आ गया। अच्छा, पिछला वाला क्वेश्चन दोबारा करा दें, पिछला वाला क्वेश्चन दोबारा करा दे, रुक गया था, चलो कोई बात नहीं, हम मान सकते हैं।
बेटा मास वाला क्वेश्चन तो करा ही रहे हैं, पीछे पिछले वाला क्वेश्चन कह रहे हो, ये वाला क्वेश्चन दोबारा करा दें? चलो दोबारा सुन लो। देखो जब आपके पास दो ऐसे नंबर आ जाए, फिर से बता रहा हूं, प्यार से ध्यान से सुनना, मजा आएगा। जब आपके दो नंबर ऐसे आ जाएं जो लगातार हो, सत्रह सोलह, पंद्रह अट्ठारह, पंद्रह सोलह, बाईस तेईस, चौबीस पच्चीस, इस तरीके के दो नंबर्स अगर लगातार वाले आए तो हम क्या करते हैं, छोटे वाले नंबर का स्क्वायर प्लस छोटा वाला नंबर। क्या लॉजिक लगाया, जैसे सत्रह था, सत्रह को मैं लिख सकता हूं सिक्सटीन प्लस वन, तो अगर मैंने यहां पे लिखा सिक्सटीन प्लस वन और इसमें सिक्सटीन का मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आपका क्या हो जाएगा, सिक्सटीन का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन। तो आप देखो इससे हमारी कैलकुलेशन जल्दी कैसे हो जाती है। हमने सत्रह इंटू सोलह देखा, मैंने कहा सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन में सोलह जोड़ दो, क्या करूं, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, इसमें सोलह जोड़ दो तो ये आपका आ जाएगा टू सेवेंटी टू। प्लस इस वाले की बात करें, जब आपके दो कॉन्सेक्यूटिव इवन या ऑड नंबर्स आ जाए, दो कॉन्सेक्यूटिव इवन या ऑड नंबर आ जाए, ठीक है, इवन या ऑड नंबर आ जाए, तब हम प्रोसेस क्या लेते हैं। तब हमारी प्रोसेस ये होती है कि उन दोनों नंबर के बीच वाला नंबर, उन दोनों नंबर के बीच वाला नंबर उसका स्क्वायर करके माइनस वन, यानी इस हिसाब से ये क्या हो जाना चाहिए, फोर एट्टी थ्री। अब ऐसा क्यों किया, क्योंकि 21 को मैं लिख सकता हूं 22 माइनस एक और 23 को मैं लिख सकता हूं 22 प्लस एक। ये क्या बन गया, a minus b into a plus b, ये बन गया a minus b into a plus b, यानी 22 का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ठीक है, अब ये आपका सॉल्व हो जाएगा। हाँ, एक सौ आठ इंटू नाइनटी सिक्स वाला, हाँ वो भी बता रहा हूं, चलो ये वाला, ठीक है, वो सॉल्व हो गया। अब इस वाले को सुन लो, परेशान मत हो बेटा, आप लोग जब तक सेटिस्फाई नहीं होगे हम लोग आगे नहीं बढ़ेंगे, है ना, जब तक सेटिस्फाई नहीं होगे आगे नहीं बढ़ेंगे। एक एक क्वेश्चन को, एक एक डाउट को, आपके क्वेरी को हम सेटिस्फाई करेंगे आपको, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। ठीक है, पिछले वाला सवाल हो गया, अब ये वाला सुन लो। एक सौ आठ इंटू छियानवे, एक सौ आठ इंटू छियानवे करना है तो हम देखते हैं ये हंड्रेड से कितना ज्यादा है, ये हंड्रेड से एट है ज्यादा, ये सौ से कितना कम है, ये सौ से चार कम है। ठीक है, क्या करा हमने, एक तरीके से आप ऐसे समझिए, इसको मैंने लिखा, बच्चा इसको मैंने लिख लिया कैसे, हंड्रेड प्लस एट, और इसको लिखा मैंने हंड्रेड माइनस का कितना, फोर। अब इन्हें मल्टीप्लाई करूंगा तो जो प्रोसेस बनती है उसी के दिमाग में रखकर हम लोग सेट करेंगे। कैसे करेंगे, आठ इंटू चार, आठ इंटू चार क्या होगा, बत्तीस, एट फोर जा थर्टी टू पर नेगेटिव का आएगा, अब हमें पता है ये दोनों डिजिट आखिरी दो डिजिट बनाएंगे, पर आखिरी दो डिजिट हम बत्तीस रखेंगे नहीं। क्यों नहीं रख सकते यहां पर? क्योंकि ये नेगेटिव है। तो इसे पॉजिटिव बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम सौ में से बत्तीस माइनस कर देंगे। सौ में से बत्तीस माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, सिक्सटी एट। ये सिक्सटी एट हमारी लास्ट टू डिजिट बनाएगी। अब ये कैरी फॉरवर्ड कैसे हुई? ये कैरी फॉरवर्ड ऐसे हुई कि जब आप ऐसे समझो, ये इधर आठ सौ हो जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई होगा, ये चार सौ हो जाएगा नेगेटिव, यानी ये चार सौ जो था इसके बाद बत्तीस यहां पे ऐड होता। तो आपके दिमाग में आया last two digit double zero होंगी क्योंकि सौ सौ के फॉर्म में बनाया है। तो बत्तीस जो माइनस हुआ है, कैरी फॉरवर्ड आया था, वो आगे वाले इन दोनों के डिफरेंस से एक कम करने पर आया होगा। इन दोनों का डिफरेंस चार था, इससे एक कम करके तीन हो गया, कैरी फॉरवर्ड तभी आया होगा। तो अब हमने क्या दिमाग लगाया है यहां पर कि ये आठ ज्यादा था, ये चार ज्यादा था, बत्तीस हुआ, सौ में से माइनस किया सिक्सटी एट। अब कैरी आगे माइनस वन ले लो, कैरी आया था तो माइनस वन ले लो, ठीक है। यहां पे आठ ज्यादा था, यहां पे चार कम था, आठ में से चार हटा दिया, आठ में से चार हटाया चार, और चार में से वो कैरी वाला मन माइनस कर दिया तो तीन, सौ में ऐड कर दो, एक सौ तीन, एक सौ तीन अड़सठ आपका आंसर आ गया, ठीक है, एक सौ तीन अड़सठ आपका आंसर आ गया। अब इधर देखो पिचहत्तर पिचासी, ये वाली बात तो सबको क्लियर हो गई थी, ये वाली बात तो सबको क्लियर हो गई थी, ठीक है। ये कैसे करेंगे, पीछे 75 आएगा, आगे क्या करेंगे seven eight nine, seven into nine, आठ का अगला नंबर, या आप कहें सात इंटू आठ प्लस एक का मल्टीप्लाई आप कर देंगे तो eight seven into nine sixty three होता है। इन दोनों का डिफरेंस लेंगे तो आपके पास वैल्यू कितनी आ रही थी, थ्री नाइन नाइन थ्री, वैल्यू आ रही थी थ्री नाइन नाइन थ्री, ठीक है। चलो अगला, अगला सवाल क्या कह रहा है। अब देखो ये बड़ा लेंदी सा है, लेकिन यहां पे हमारे दिमाग पे एक बात आती है कि पहले हम डिवाइड सॉल्व करेंगे। क्यों? क्योंकि ये डी मास है, यानी पहले डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन। तो पहले क्या, एडिशन, डिवीजन, फिर आपका मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन। तो पहले क्या करना पड़ेगा बेटा, डिवीजन सॉल्व। अब आप एक बात समझिए, अगर कहीं पर ऐसा लिखा है 25 डिवाइड बाय 5, इसको हम क्या लिख सकते हैं, 25 इंटू वन बाय फाइव। इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, 25 इंटू वन बाय फाइव। यानी डिवाइड के साइन को जब भी हम मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं, डिवाइड के साइन को हम जब भी मल्टीप्लाई पर चेंज करते हैं तो डिवाइड के बाद वाला साइन का जो वैल्यू होती है उसका रिवर्स हम पुट कर देते हैं, उसका रिवर्स को हम पुट कर देते हैं।
ठीक है। अच्छा देखो यहाँ पे कुछ कह रहे हैं कि भैया लैपटॉप पे देखो शायद नेटवर्क का इशू है, इस वजह से बफर हो रहा होगा, क्योंकि हमारी टीम भी कह रही थी बफरिंग नहीं हो रही, कुछ लोग शायद मोबाइल में देख रहे हैं, शायद उस वजह से उनके मोबाइल के नेटवर्क की वजह से दिक्कत आ रही हो। तो बेटा क्षमा चाहेंगे उसके लिए कि आप लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। प्रयास करें कि आप इसे या तो अच्छे नेट उस पर देखें, अच्छी नेट स्पीड पर, या फिर इसकी जो क्वालिटी है उसको थोड़ा सा कम करके देखिए। सेटिंग का साइन बना होता है, उस पर जाइए, उस पर क्लिक करिए, इसका जो व्यू है उसको थोड़ा सा डाउन करिए, फिर आपकी वीडियो प्रॉब्लम नहीं करेगी। क्लियर? अब देखो यहाँ पे हमने देखा, तो अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, three fifty into twenty one into one upon twenty five plus two eight nine eight into one by twenty one. अब देखो यहाँ पे मैंने इसे डिवाइड किया, 25 से ये कितनी बार जाएगा, 14 टाइम्स। आप कहोगे सर आपने इतनी जल्दी कैसे बताया? मेरे दिमाग में आया कि 350 है डिवाइड बाय 25 है, तो मैंने कहा अगर मैं 50 से करता इसे डिवाइड, इसे 50 से डिवाइड करूं, अभी देखिएगा 0 0 5 से 7 बार, क्योंकि 5 सत्ते 35 होता है, तो मेरे दिमाग में आया 50 इसका दुगना है, 50 से करता तो 7 आता, मुझे सीधे सीधे दिख रहा है, तो 50 इसका दुगना है तो बचेगा कितना, दुगना ही। क्यों? क्योंकि मैं 25 का दुगना इसे डिवाइड कर रहा हूं, तो जब मैं 25 से करूंगा, आधा किया ना नंबर, तो जो भी वैल्यू आ रही होगी वो डबल होगी, 40। 21 से इसे डिवाइड किया, मुझे दिख रहा है ये 7 से डिवाइड हो रहा है, ये दोनों पेयर देखो 7 7 से डिवाइड हो रहे हैं, ये 4 बार और ये 14 बार, तो 7 से इसे डिवाइड किया 3, ये आपका चला गया 4 और 14, 4 और 4 8 1 9, यानी ये 3 से भी डिवाइड हो जाएगा, 4 1 4 3 से भी डिवाइड हो जाएगा, 3 से और डिवाइड कर दिया, 3 से ये कितनी बार जाएगा बच्चों, 1, या आप कहे तो सीधे सीधे 13, 13 थ्री जा 39, दो बचा 24 8, तो आपके पास क्या आ गया 14 प्लस 138 यानी कि 152। अच्छा ये 21 मल्टीप्लाई नहीं किया, सॉरी सॉरी सॉरी, 14 इंटू ट्वेंटी वन भी होगा, 14 इंटू वन ट्वेंटी वन भी होगा, ये 138 आ रहा है, ये 14 इंटू ट्वेंटी वन बचा, 14 इंटू ट्वेंटी वन मैं कैसे कर सकता हूं, 14 इंटू एक, 14 एक कैरी, 14 इंटू वन, यानी मैंने क्या किया पूरे पूरे टर्म का मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि 14 का टेबल मुझे याद है, 14 वन जा 14 वन कैरी, 14 टू जा 28, 1 कैरी था 29, 294, 294 प्लस 138, तो 4 और 8 12, 1 कैरी, 29 और 1 30 और 13 43, 432 आंसर आ गया। ठीक है बेटा, देखो दिव्या जी, जो मैं आपको बता रहा हूं ये ट्रिक्स ही हैं, पर क्या है क्योंकि मैं एक एक स्टेप आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं तो आपको ये लग रहा है सर बहुत लेंदी हो रहा है या टाइम कंज्यूमिंग हो रहा है। अगर मैं इसको जाता, मैं सीधे कहता 25 से ये 14 बार, 14 इंटू इक्कीस, fourteen, one carry twenty nine, two ninety four, इक्कीस से सीधे डिवाइड कर देता, एक बचता सात, सेवेंटी नाइन, तीन बार तिरसठ बचा सेवेंटी, सोलह, वन सिक्सटी एट, आठ बार। लीजिए, अब मैंने यहां से छह इसको दे दिया, ये हो गया दो सौ, तीन सौ, तीन सौ और एक सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस आंसर। ठीक है, तो आप इसे जब आप प्रैक्टिस करोगे तो ये एक सिंगल लाइन के सवाल हो जाएंगे, है ना। तो हम आपको बेस बता रहे हैं, क्योंकि अगर आप सोचो बेस नहीं पता होगा आपको, मैं सीधे सीधे चीजें करा दूं, एक लाइन में मैं कर दूं वर्बली, आपको समझ में नहीं आएगा। तो हमारी मजबूरी है कि मैं आपको बेस के साथ बता रहा हूं, पर जब आप उसे प्रैक्टिस में लाओगे, जब आप उसे करोगे तो आपको लगेगा यार ये बहुत अच्छी ट्रिक है और इससे मैंने अपने अंदर बहुत इंप्रूवमेंट लाया हूं और मैं इसी की मदद से एग्जाम में सवाल बाकियों से जल्दी कर सकता हूं। इसी बात पे अगला सवाल देखो। अब ये सवाल क्या है, यहां पे तीन डिवाइड एक साथ आ गए। हमें पता है डिवीजन के केस में हमने आपसे कहा डिवीजन हम पहले करते हैं। अब डिवीजन कौन सा पहले करूं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, कौन सा डिवीजन पहले करूं, कैसे डिसाइड करेंगे? ठीक है, तो आपका एक्सप्रेशन कहां से शुरू हुआ, यहां से, और किस तरफ बढ़ रहा है, इस तरफ, ऐसे जा रहा है एक्सप्रेशन। तो हम डिवाइड भी यही फॉलो करेंगे, डिवाइड के लिए भी यही फॉलो करेंगे कि एक्सप्रेशन अगर यहां से स्टार्ट हुआ और इस तरफ जा रहा है तो सबसे पहले हम पहले वाला डिवाइड करेंगे, फिर उसके बाद वाला डिवाइड करेंगे, फिर हम उसके बाद वाला डिवाइड करेंगे। क्लियर है? यानी डिवीजन कहां से जाएगा, लेफ्ट टू राइट जाएगा, ऐसे जाएगा। ठीक है, ऐसे, ऐसे, ये 36 से, सॉरी इस तरफ, ठीक है, इस सही जा रहा है यार, हाथ सही नहीं जा रहा हमारा, ठीक है, चलो लाइन से ही बता रहे, इस तरफ जाएगा, ठीक है, लेफ्ट टू राइट जाएगा, लेफ्ट टू राइट जाएगा। तो अब देखो, या तो आप लेफ्ट टू राइट इसे ले जाओ, या सबसे बेस्ट तरीका क्या है, डिवाइड को मैंने कहा आप मल्टीप्लाई में चेंज कर सकते हो, आप सीधे सीधे मल्टीप्लाई में चेंज कर लो, आप सीधे सीधे क्या करो, मल्टीप्लाई में चेंज कर लो। अब मल्टीप्लाई का मतलब है आप किसी को भी सॉल्व कर सकते हो पहले, आंसर आपका छह आ जाएगा, आंसर बच्चों आपका क्या आ जाएगा, छह आ जाएगा। बात क्लियर है? तो जब आपके पास कई डिवीजन एक साथ आ जाते हैं तो आप क्या करते हैं, मल्टीप्लाई में चेंज कर लेते हैं, वरना लेफ्ट टू राइट जाते हैं। आगे, अच्छा अगर कभी पॉइंट में वैल्यू आ जाए, अब पॉइंट में वैल्यू आ रही है, हम कैसे सॉल्व करेंगे? आपके दिमाग में आता है बच्चों कि हम क्या करें, 5.5 है, पॉइंट हटाया, नीचे 10 इंटू अट्ठारह डिवाइड है इंटू 0.75, पॉइंट हटाएंगे 100 ऊपर बन जाएगा, 25 से 4 बार, 25 से 3 बार, 5 से 2 बार, 5 से ग्यारह ग्यारह बार दो से दो बार, तीन से छह बार, छह इंटू दो बारह, बारह, ग्यारह इंटू बारह हो जाएगा, ग्यारह इंटू बारह होता है एक सौ बत्तीस, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस प्लस ग्यारह एक सौ बत्तीस, सही है, एक सौ बत्तीस आपका आंसर आ रहा है, सभी का आंसर एक सौ बत्तीस आ रहा है। पल्लवी वर्मा बहुत बढ़िया, अनुराधा यादव है ना, बहुत बढ़िया, योगेश्वर कुमार, योगेश कुमार, सॉरी योगेश्वर कह रहे हैं, योगेश कुमार। चलो अब अगर आप इस तरीके से कर रहे हो तो दिक्कत होगी, लेंदी हो जाता है कई बार। अगर मैं इस वैल्यू को ध्यान से देखूं तो 5.5 को मैं क्या कह सकता हूं, 11 का आधा, यानी इसको मैं लिख सकता हूं ग्यारह बटे दो, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ग्यारह बटे दो इंटू अट्ठारह, अट्ठारह रहा डिवाइड बाय इंटू पिचहत्तर को क्या लिख सकता हूं, पिचहत्तर पॉइंट सेवन फाइव को अगर देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, डेढ़ सौ डिवाइड बाय ट्वेंटी, सॉरी पंद्रह डिवाइड बाय ट्वेंटी, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, पंद्रह डिवाइड बाय ट्वेंटी। कैसे, साढ़े पंद्रह का आधा होता है साढ़े सात, ठीक है, और पॉइंट एक और आगे आ गया, यानी कि पंद्रह को हमने किससे डिवाइड किया, दो से किया, साढ़े सात, एक पॉइंट और आ रहा है तो जीरो। या आप इसे और चाहो तो इसका मतलब होता है तीन बटे चार, इसका मतलब क्या होता है तीन बटे चार, इंटू का साइन लगाया वैल्यू पलट जाएगी यानी चार बटे तीन, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स से चला गया three times, three into four twelve, twelve into eleven one thirty two, answer आपका एक सौ बत्तीस आ गया। आंसर बच्चों कितना आ गया, एक सौ बत्तीस आ गया। ये एक प्रोसीजर हो गया। अच्छा आगे बढ़ते हैं, आगे आपका क्या आता है, off open and demask. Off open या डीमास क्या होता है, देखिए जब भी आपके सामने इस तरीके की वैल्यूज आए तो आपका लॉजिक क्या चलता है, ऑफ यानी का। देखो ओपन वाला जो पार्ट है ना बच्चों, ये आपका आता है ब्रैकेट के साथ, ये किसके साथ आता है, ब्रैकेट्स के साथ। आइए ब्रैकेट्स क्या होते हैं, कैसे सॉल्व होते हैं, उनकी हम लोग बात करेंगे। फिलहाल आप ऑफ यानी का वाला मतलब समझो। अब का का मतलब क्या है, का का मतलब है 75 ऑफ 2, इसका मतलब क्या है, 75 दो बार आ रहा है, ऐसे मतलब 75 दो बार, 75 दो बार का मतलब क्या हो गया, 150, 75 दो बार का मतलब कितना हो गया, 150। यानी ऑफ जो है अगर वो डिवीजन से पहले हो रहा है, ऑफ क्या है, डिवीजन से पहले है, यानी अगर मैंने यहां पे लिखा है 128 इंटू सिक्स डिवाइड के बाद 175 ऑफ, यानी जो ये वाली वैल्यू है, यहां पर जो कैलकुलेशन हो रही है पिचहत्तर इंटू दो, पिचहत्तर इंटू दो जो कैलकुलेशन हो रही है वो एक साथ होगी और 150 नीचे आएगा, 150 नीचे आएगा। अगर आप चाहो तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, 128 इंटू सिक्स डिवाइड बाय का इंटू किया 75 और नीचे दो, 75 नीचे दो।
अब देखिए आप इसे क्या कर सकते हैं, दो से ये चला जाएगा तीन बार, तीन से ये चला जाएगा पच्चीस बार, तीन से ये चला जाएगा पच्चीस बार, यानी वैल्यू आ रही है one twenty eight divide by twenty five. अब जब भी कोई वैल्यू पच्चीस से डिवाइड हो रही हो बच्चों, तो आपके दिमाग में बात आती है यहाँ पे चार का मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे चार का मल्टीप्लाई कर दो। चार का मल्टीप्लाई करने से फायदा क्या है? चार का मल्टीप्लाई करने से फायदा यह है कि ये सौ बन गया, यानी ऊपर हो गया पाँच सौ बारह और नीचे हो गया आपका सौ, आपकी वैल्यू क्या हो गई फाइव पॉइंट वन टू, है ना। बहुत बढ़िया। अनि-, अ, अनुराधा जी हैं जिन्हीं का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, है ना, फाइव पॉइंट वन। पल्लवी जी कह रही है बेटा टू और लगाओ तब आंसर सही होगा, है ना। चलो तो इतनी बात क्लियर है। लॉजिक क्या लगाया हमने, हमने कहा कि एक सौ अट्ठाईस इंटू छह डिवाइड का मतलब मल्टीप्लाई वन अपॉन ऑफ लगाए तो ये दोनों टर्म एक साथ नीचे चले जाएंगे। पचहत्तर इंटू दो आप चाहो तो डेढ़ सौ भी लिख सकते हो, छह से ये पच्चीस बार चला जाएगा। एक सौ अट्ठाईस बटे पच्चीस है तो नीचे चार का मल्टीप्लाई ऊपर चार का मल्टीप्लाई, ये पाँच सौ बारह हो गया नीचे सौ हो गया, ऊपर पाँच सौ बारह हो गया नीचे सौ हो गया, यानी फाइव पॉइंट वन टू हो गया, फाइव पॉइंट वन टू हो गया। अगर इतनी बात क्लियर हो गई है तो जल्दी से बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है आप सभी के लिए। चलो अगला सवाल आ गया। हम्म? फिर से आप लोग अब इसे कर सकते हो ना। क्या करना है, 24 इंटू एटीन डिवाइड की जगह multiply one upon eight into seventy two, one upon eight into seventy two. चौबीस से ये आपका चला जाएगा बहत्तर तीन बार, चौबीस से बहत्तर कितनी बार जाएगा, तीन बार, twenty four into three seventy two होता है, ठीक है। तीन से ये आपका चला जाएगा छह बार, दो से ये आपका चला जाएगा चार बार, दो से ये चला जाएगा तीन बार, तीन बट्टे चार आ गई वैल्यू या जीरो पॉइंट सेवन फाइव, जो आपको समझ में आए। थ्री बाय फोर या जीरो पॉइंट सेवन फाइव अगर आपका आंसर आ रहा है तो बिल्कुल सही है। पल्लवी वर्मा, प्रमोद बहुत बढ़िया, अनुराधा बहुत बढ़िया, योगेश बहुत अच्छे, सबका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है बच्चों, मजा आ रहा है। ब्रजेंद्र बहुत अच्छे, मजा आ रहा है ना। चलो इसी बात पे बढ़ते हैं आगे। अब ये एक ऐसा सवाल है ब्रैकेट ओपन, आ, पहले बात कर लेते हैं ये क्या है, ब्रैकेट एंड ऑड मास, यानी ब्रैकेट ओपन या ऑफ या फिर डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ब्रैकेट ओपन करना है, फिर ऑफ को यूज करना है, फिर डिवीजन करना है, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन।
अब अगर मैं आपसे बात करूं ब्रैकेट ओपन की, तो ब्रैकेट आपके कुछ अलग-अलग तरीके के हैं, जिसकी वजह से ये वी बोर्ड मास भी कहलाता है। We board मास क्यों कहलाता है पहले समझ लो। वी अगर इसके आगे लग जाता है इसका मतलब हो जाता है वेनिकुलम। अब ये वेनिकुलम क्या होता है? वेनिकुलम भी एक ब्रैकेट का टाइप ही है। वेनिकुलम भी क्या है? एक ब्रैकेट का टाइप है। पहले हम लोग जब स्कूल में थे हम लोगों ने तीन प्रकार के ब्रैकेट पढ़े, राउंड, कर्ली, स्क्वायर, छोटा कोष्टक, मध्य कोष्टक, बड़ा कोष्टक, इस तरीके से पढ़ा है। और पढ़ा है हमेशा ब्रैकेट अंदर से बाहर की तरफ खुलते हैं। अब क्या हुआ, एक और नए प्रकार का ब्रैकेट आ गया जिसको हम बार की तरह ऊपर लगा देते हैं। इस, <coughs> इसको हम लोग बोलते हैं वेनिकुलम ब्रैकेट। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? वेनिकुलम ब्रैकेट। <coughs> हम चाहेंगे टेक्निकल टीम एक बार हमको जरा जूम अप कर दे। <coughs> Thank you. चलिए अगर हम बात करें अब यहां पर, तो यहां पे आपका क्या रहता है कंडीशन, ठीक है, हमारी कंडीशन यहां पे क्या रहती है कि आप क्या करेंगे, तो पहले आप ब्रैकेट को खोलेंगे। आप क्या करेंगे, ब्रैकेट को सबसे पहले खोलेंगे। तो एक काम करिए, अब हमारी टेक्निकल टीम हमको सामने ले आए, ठीक है। अब पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को खोलेंगे। अब ब्रैकेट कहां से खुलेगा, हमेशा अंदर वाली की तरफ से बाहर वाली तरफ। मतलब ये आप मान लो ये जो रूफ है ये आपका कमरा है, इस कमरे के बाद एक दरवाजा है, फिर आपका ड्राइंग रूम का दरवाजा और फिर बाहर वाला मेन गेट है। आप घर रूम के अंदर है तो पहले रूम के बाहर आओगे, फिर ड्राइंग रूम के बाहर आओगे, फिर मेन गेट के बाहर आओगे और फिर बाहर वाले गेट के बाहर आओगे। सही है, तो प्रोसेस यही चलेगा। ठीक है, क्या चलेगा, प्रोसेस यही चलेगा। अच्छा, ये तो बात हो गई ब्रैकेट की। अब इस सवाल की बात करते हैं। ये सवाल बड़ा विवादित रहता है। क्यों विवादित रहता है? हमने पढ़ा है डिवीजन पहले करना है, तो हम कहते हैं डिवीजन पहले कर दो, ब्रैकेट खोल दो और आंसर बता देते हैं सोलह। अगर आप ये करते हैं तो आपका आंसर हो जाता है बच्चों गलत। अब आंसर गलत क्यों होता है, उसका रीजन है, ध्यान से सुनना। अब ब्रैकेट के बाहर सिक्स लिखा है, ब्रैकेट के बाहर मैंने सिक्स लिख दिया। अगर मैं इस छह का अंदर मल्टीप्लाई कर दूं, छह का अंदर मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, छह प्लस अट्ठारह, ये हो गया आपका चौबीस। तो twenty four divide by twenty four, ये आपका आ गया वन। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, अगर मैं लिखता छह प्लस अट्ठारह, सिक्स इसमें से मैंने कॉमन ले लिया, छह इसमें से कॉमन ले लिया, तो मेरे पास बचा एक प्लस तीन। मेरे पास क्या बचा, एक प्लस तीन, यही तो लिखा छह सही एक प्लस तीन। तो आप सोचिए अगर मेरे पास ये लिखा है छह इस तरीके से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो अंदर वाली वैल्यू है ये बाहर उससे मल्टीप्लाई होगी, ये अंदर वाली वैल्यू बाहर वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई होगी, यानी 24 डिवाइड बाय 6 ये 4। तो पहले ये सॉल्व होगा, 24 डिवाइड बाय 24 आंसर आ जाएगा 1। ठीक है, हाँ, छह इंटू चार पहले होगा बच्चों, उसके बाद आपका सॉल्व होगा। होगा बेटा छह इंटू चार ही होगा, है ना ब्रिजेंद्र जी, छह इंटू चार होगा। बात क्लियर हो गई कैसे होगा छह इंटू चार? चलो अगर इतनी बात क्लियर तो आगे बात करते हैं। अगर इसी सवाल में मैं थोड़ा सा ट्विस्ट एंड टर्न डाल देता, अब मैं मल्टीप्लीकेशन लगा देता, मैं क्या करता, मल्टीप्लीकेशन का साइन लगा देता। अब क्या है, अब कंडीशन चेंज हो गई। अब कंडीशन क्या हो गई, 24 डिवाइड बाय 6, मल्टीप्लीकेशन का साइन ऑलरेडी मेरे पास है, इंटू चार। अब ऐसा तो नहीं है ना ये ब्रैकेट के बाहर लिखा है, अब ये ब्रैकेट के बाहर नहीं लिखा, ब्रैकेट के बाहर हो सकता है 1 हो, ये ऐसे भी तो हो सकता है छह इंटू एक ब्रैकेट में एक प्लस तीन। तो यहां पे क्या है ना, ये ब्रैकेट के साथ जो वाला टर्म था वो 1 था ना, फिर मल्टीप्लाई। तो अब क्या है, इन दोनों के बीच में एक ऑपरेशन लग गया, इन दोनों के बीच में क्या हुआ, एक मैथमेटिकल ऑपरेशन लग गया। तो अब ये मल्टीप्लाई पहले नहीं होगा, अब पहले डिवाइड होगा। अब पहले क्या होगा, डिवाइड होगा। तो अब आपका आंसर 16 आ जाएगा। क्लियर है बात? अब आपका आंसर क्या होगा, 16। इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अगला, अब इसी सवाल में थोड़ा और ट्विस्ट डाल दें। अगर मल्टीप्लाई की जगह ऑफ का साइन लग जाए तो ऑफ के साइन में हमें क्या पता था बच्चों, अभी मैंने आपको बताया अगर कहीं पर भी ऑफ का साइन लगता है इसका मतलब हो जाता है कि पहले आप क्या करेंगे, ऑफ का मतलब पहले आप मल्टीप्लाई करेंगे, यानी 24 divide by 6 divide by 6 into 4। पर अब क्या होगा, ये 6 इंटू 4 पहले होगा, क्यों, क्योंकि ऑफ की वजह से मल्टीप्लाई आया, यानी 24 डिवाइड बाय आपका चौ-, अ, 24, 1 आंसर। क्लियर? तो आप ऐसे समझ लो, अगर ब्रैकेट के बाहर नंबर एज it is लिखा है या ब्रैकेट के बाद ऑफ लग के लगा है, इसका मतलब ब्रैकेट के साथ वाली वैल्यू ब्रैकेट की वैल्यू से मल्टीप्लाई होगी, फिर डिवीजन होगा। पर अगर डायरेक्टली मल्टीप्लाई का ही साइन लगा दिया गया है तो क्या होगा, पहले डिवीजन होगा फिर मल्टीप्लिकेशन होगा। इतना बेसिक सा डिफरेंस क्लियर हो गया। ये बड़ा कंफ्यूज करता है और सवाल गलत करवाता है एग्जाम में। अब आप लोग एग्जाम में सवाल गलत नहीं करोगे, मैं उम्मीद करता हूं। इसी बात पे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
अब देखिए अगला सवाल क्या कह रहा है, five plus thirty four minus seven bracket में twenty four divide by three thirty three minus forty three minus thirty eight into five. तो अब सबसे पहले हम क्या सॉल्व करेंगे, सबसे पहले बच्चों हम ये वाला सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये सॉल्व करेंगे। अब सबसे पहले अगर हम देखो ब्रैकेट्स में आपको क्या बताया था, बार या वेनिकुलम ब्रैकेट, फिर राउंड ब्रैकेट, फिर कर्ली ब्रैकेट, फिर आपका स्क्वायर ब्रैकेट। यानी पहले आप अपना घर रूम का दरवाजा खोलोगे। अब रूम का दरवाजा खोलोगे यानी पहले इस पार्ट को सॉल्व करोगे, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी थ्री माइनस फाइव और फिर पीछे लगा है फाइव, तो फाइव इंटू फाइव कितना होता है ट्वेंटी फाइव, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, थर्टी थ्री में से ट्वेंटी फाइव चला गया, कितना बचा एट। तो अब हमें पता चला यहां पर कि इतनी वैल्यू को इतनी वैल्यू सॉल्व करने पर मेरे पास एट आ रहा है। इसको सॉल्व करने पे पांच आ रहा था, इस पूरे को सॉल्व करने पर एट आ रहा है। तो अब ये क्या हो जाएगा five plus thirty four minus seven bracket, अब यहां पे क्या हो जाएगा twenty four divide by twenty four हो जाएगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ब्रैकेट के बाद कुछ साइन तो लगा नहीं है, यानी तीन आठ में मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी फोर। अब ये हो जाएगा one, twenty four divide by twenty four one, thirty four में से सेवन चला गया बाहर, आपके पास कितना आया पांच plus thirty four minus seven twenty seven, twenty seven plus five thirty two answer आ गया। सही है। अर्पित, अनुराधा, सॉरी अनुराधा सही तो बोल रहा हूं, अनु, अनुराधा, ठीक है, अनुराधा बहुत बढ़िया, योगेश बहुत अच्छे, प्रमोद बहुत बढ़िया बच्चों, सबका आंसर क्या आ रहा है बिल्कुल सही आ रहा है। क्लियर हो गई बात। चलो इसी बात पे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, थर्टी सिक्स माइनस का चार, फिर ब्रैकेट के अंदर चार, प्लस चौबीस डिवाइड बाय आठ इंटू तीन प्लस दस। यानी अब अगर मैं इसे सॉल्व करूंगा तो पहले क्या करना पड़ेगा, डिवाइड सॉल्व। पहले क्या करूंगा डिवाइड, तो यहां से आपका क्या आएगा चौबीस डिवाइड बाय आठ तीन, फिर क्या करूंगा ये तीन हो गया, फिर मल्टीप्लाई करूंगा तो तीन इंटू तीन नौ। सबसे पहले मैंने क्या किया डिवाइड किया, तो चौबीस डिवाइड बाय आठ तीन, फिर three into three nine, nine in plus four, nine plus four thirteen, यानी ये वैल्यू हो गई थर्टी सिक्स माइनस का कितना थर्टीन फोर जा कितना हो गया था नौ और प्लस चार, नौ चार तेरह, तेरह इंटू चार बावन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू प्लस टेन, तो ये आपका आ गया थर्टी सिक्स माइनस का, सॉरी थर्टी सिक्स क्यों फोर्टी सिक्स हो गया, thirty six plus ten forty six minus का fifty two minus six answer आ गया, माइनस सिक्स आंसर आ गया।
फिर से बता रहा हूं, देखो अट्ठा चौबीस डिवाइड बाय आठ, पहले डिवीजन किया तो यहां से मेरे पास क्या आया तीन, फिर थ्री इंटू थ्री किया, यहां से आ गया नाइन, नाइन को चार में जोड़ा मेरे पास आ गया थर्टीन, यानी thirty six minus four into thirteen, चार इंटू तेरह कितना होता है बावन, माइनस का फिफ्टी टू प्लस का ten, thirty six plus ten forty six, forty six minus fifty two आपका आ गया माइनस सिक्स। ठीक है, जिनका आंसर सिक्स आ रहा है बेटा गलत हो जाएगा, माइनस और लगा दो तब आंसर सही रहेगा। क्लियर? अगला चलो, तो इसी के साथ आज का जो सेशन है वो हम लोग समाप्त करते हैं। अगले सेशन में मिलेंगे तो आपके गुरु जिनने जिनने आपसे वादा किया ये बैच कंप्लीट करने का, वो आपसे मिलेंगे, आपको सिंप्लीफिकेशन का पार्ट टू पढ़ाएंगे। पर आज के सेशन में बस इतना ही। अगले सेशन मुलाकात होगी आपसे सत्रह जून को। और अगर आपके मन में कोई क्वेरीज है, कोई डाउट है, तो आप ये व्हाट्सएप नंबर सेव ज़रूर कर लें और उस पर अपनी क्वेरीज डाउट पूछ सकते हैं। हम आपको जवाब देने का पूरा प्रयास करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हम लोग से आंसर पाते हैं और अगर आप भी भेजेंगे तो आपको भी मिलेगा। आपका जो भी रिव्यू है आप हम लोग को यहाँ पे बता सकते हैं, ताकि हम लोग आपकी अकॉर्डिंग जो चीज़ों का इंप्रूवमेंट चाहिए वो ला सके और आपका जो एजुकेशन का या लेक्चर का जो मेथड है वो और इम्प्रूव कर सके आपके अकॉर्डिंग। पर अभी के लिए हमें दीजिए इजाज़त। रीजनिंग गुरु आपके तैयार है अगला सेशन लेकर, तो कहीं जाइएगा मत, जुड़े रहिएगा हम लोग के साथ। अभी के लिए thank you everyone, have a great day.